Welcome to StudyIQ. I am Amit Varidhi Kilor. Madhya Pradesh public service commission ने prelims 2021 exam conduct कराया है 25 जुलाई 2021 को, यानी कि GS Paper 1 और GS Paper 2 दोनों के दोनों खत्म हो चुके हैं। I expect, मैं आशा करता हूं आप लोगों ने अपनी एक्सपेक्टेशंस और अपनी पोटेंशियल के अकॉर्डिंग परफॉर्म किया होगा। आइए एनालिसिस करते हैं GS Paper 1 का, उसकी आंसर की मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं, किस टॉपिक से किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आए हैं, किस प्रकार की क्वेश्चंस की डिस्ट्रीब्यूशन थी, मॉडरेट लेवल था, डिफिकल्ट लेवल था, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। And then what might be the expected cut off, ताकि आप अपना आंसर की के द्वारा एक अंदाजन स्कोर लगा के अपने मेंस की तैयारी करने के लिए स्टार्ट कर जाए। ये सब जानते हैं कि Madhya Pradesh public service commission अपनी स्टेट सिविल सर्विसेज के लिए एक exam कंडक्ट कराता है, राइट। 2021 का जो prelims है वो 25 जुलाई को कंप्लीट किया गया था। Now we'll discuss the GS Paper 1, General Studies Paper 1। General Studies Paper 1 को डिस्कस करने से पहले उसका सिलेबस देख लेते हैं। Exam टाइम के prelims पेपर 1 स्टडीज में टोटल जो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने जो सब्जेक्ट दिया हुआ है वो जनरली यूपीएससी से थोड़ा सा मैच खाता है, उसमें कुछ सटल से डिफरेंसेस हैं। जनरल साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, एनवायरमेंट से related, history of India, independent India, मतलब कि यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो भारत में कोई भी एक्टिविटीज इवेंट्स हुए उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, इंडियन पॉलिटिक्स एंड इकोनॉमी से related questions, sports, specifically sports से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। And then a very specific and important component of the exam is that कि मध्य प्रदेश से स्पेसिफिक हिस्ट्री, ज्योग्राफी और कल्चर, जैसे कोई दूसरा exam है, दूसरी स्टेट का exam है तो उसमें स्टेट स्पेसिफिक कुछ क्वेश्चंस होते हैं, उसी प्रकार से मध्य प्रदेश में वहां के इतिहास की, वहां के भूगोल के बारे में, वहां के कल्चर के बारे में स्पेसिफिक क्वेश्चंस वहीं से पूछे जाते हैं। And then information and communication technology, ये कई सारे ऐसे टॉपिक हैं जैसे कि IT वाला टॉपिक है, स्पोर्ट्स वाला टॉपिक है, जो कि थोड़ा सा आसानी से आप थोड़ा बहुत, अ, भी पढ़ के बेसिकली इसको अच्छी तरीके से क्लियर कर सकते हैं। इस बार जो GS Paper 1 हुआ है, मैं आपके सामने set A of the mppsc prelims 2021 discuss करूंगा, ठीक है। अगर आपको की मिलानी है, Answers मैं आपको बताऊंगा सारे के सारे क्वेश्चंस की, अगर आपको उसमें Answers मिलाने हैं आप इस समय अपना पेपर लेके मेरे साथ मिला सकते हैं। बट याद रखिएगा कि I am following set A. मैं आपको इसके set A B C D चारों के चारों सेट की आंसर जो आंसर की होगी वो अवेलेबल करा दूंगा। पर इस समय अगर ध्यान रखिए कि जो इस क्लास में जो भी आपको पीपीटीज, जो भी आपको स्क्रीन पर दिखे, वो सारा का सारा pertaining to the set A of the mppsc prelims 2021 GS Paper 1 से एसोसिएटेड है, राइट, ताकि कंफ्यूजन ना हो।
चलिए अब प्रारंभ करते हैं कि बेसिकली ये जो सिलेबस है इसके अकॉर्डिंग एग्जाम्स में कौन से क्वेश्चंस आए हैं, कितने क्वेश्चंस आए हैं। तो जो एग्जाम्स के सब्जेक्ट की क्वेश्चन की डिस्ट्रीब्यूशन है वो इस समय आपके स्क्रीन पर है। यानी कि जो सबसे ज्यादा कंपोनेंट था वो मध्य प्रदेश का था। मध्य प्रदेश स्पेसिफिक, जिसमें मध्य प्रदेश की हिस्ट्री, कल्चर, ज्योग्राफी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस थे 27 से 30 क्वेश्चन, टोटल 100 क्वेश्चंस का ये पेपर था, जिसमें से मिनिमम 27 से 30 क्वेश्चंस सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश से रिलेटेड थे स्पेसिफिकली। यानी कि जो भी स्टेट सिविल सर्विसेज प्रिपेयर कर रहा है उसको अपने राज्य के बारे में थोड़ा और बेहतर तरीके से, डीप तरीके से पढ़ना था। और ये बहुत ही ज्यादा है, मतलब कि 30% of the paper came specifically from the Madhya Pradesh. अच्छा, उसके बाद इंडियन पॉलिटी आपको मैं बताऊंगा, ये इस प्रकार से देखिए 27 से 30 में इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कुछ ऐसा क्वेश्चन है जिसको मध्य प्रदेश का भी बोला जा सकता है, कुछ वो Current Affairs पे भी ओवरलैप करता है, the same questions actually overlaps to the national events also, तो इसलिए थोड़ा सा उसको हम मार्जिन लेकर चल रहे हैं। अगर आप लगाएंगे खुद इसमें से तो 27 से 30 के बीच में आ जाएगा। कई बार अलग-अलग लगा सकते हैं, कुछ एग्रीकल्चर का क्वेश्चन है तो आपने उसको एग्रीकल्चर में या एनवायरमेंट में पुट कर लिया, so hence there is a gap given. अच्छा, उसके बाद जो सेकंड सेक्शन जो सबसे इंपॉर्टेंट निकला इस बार exam में वो था पॉलिटी का। इंडियन पॉलिटी का exam था, 16 से 17 क्वेश्चंस आए हैं स्पेसिफिकली इंडियन पॉलिटी से रिलेटेड। यानी कि ये दोनों के दोनों सेक्शन सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश का पढ़ के और एक लक्ष्मीकांत की पूरी की पूरी किताब करने के ऊपर आप 50 से भी अधिक क्वेश्चंस पेपर में सॉल्व कर सकते थे। 50% of the MPPSC prelims 2021 specifically came only from the two topics. लेकिन टू टॉपिक्स में ये मत सोचिएगा कि सिर्फ दो ही टॉपिक थे। मध्य प्रदेश जो स्पेसिफिक है वो फर्दर डिवाइडेड है। मध्य प्रदेश के कल्चर के अलग थे, मध्य प्रदेश की ज्योग्राफी के अलग थे, मध्य प्रदेश से रिलेटेड इंडिविजुअल से रिलेटेड सवाल पूछे गए थे। ये स्पेसिफिकली, बट ओवरऑल उसका जो टॉपिक है, जो हमारे history, geography and culture of जो मध्य प्रदेश का जो टॉपिक है उसके अंदर इंक्लूड होगा। यानी कि ये दो टॉपिक 50% आपका पूरा का पूरा पेपर करा देते हैं। इसके बाद जो सबसे बड़े टॉपिक थे जो कि बेसिकली है, एक तो ज्योग्राफी, एनवायरमेंट और एग्रीकल्चर। मैंने इन सबको साथ में कोलेट कर दिया है। एनवायरमेंट से 3-4 क्वेश्चंस थे, एग्रीकल्चर के स्पेसिफिकली 2 या 3 क्वेश्चन थे, लेकिन ये सारे के सारे एक दूसरे से एसोसिएटेड होते हैं, ज्योग्राफी, एनवायरमेंट और एग्रीकल्चर। इंडीड इनको जब भी पढ़ना पड़े तो साथ में इंटीग्रेटेड तरीके से पढ़ना ज्यादा रिजल्ट लाने के लिए होता है। तो ये तीनों टॉपिक मिलाकर ज्योग्राफी, एनवायरमेंट और एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस थे, मोर देन 14 टू 16 क्वेश्चंस हमारे exam में आए हैं mppsc prelims में, जीएस में। And then another one, history, art and culture. अब ये हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर में कई सारे टॉपिक इन्वॉल्व हैं, ठीक है। एंशिएंट इंडिया इन्वॉल्व इसी के अंदर है, मेडिवल इंडिया, मॉडर्न इंडिया की जो हिस्ट्री है, तीनों जो हमारे चैप्टर्स हैं हिस्ट्री के वो इसके अंदर है। And then there were some questions related to art and culture also, जो कि बेसिकली इसी के अंदर इंक्लूडेड है। अगेन मैं फिर से याद दिला दूं कि क्वेश्चंस ओवरलैप होते हैं। जैसे आर्ट एंड कल्चर का जो कोई क्वेश्चन है वो कई बार मध्य प्रदेश की आर्ट एंड कल्चर से भी पूछा जाता है, तो वो दोनों के दोनों के अंदर फिट हो सकता है कि कौन सा कहां से पढ़ा जाए।
एंड then sports से रिलेटेड बड़े क्लियर कट तीन क्वेश्चंस हैं जो कि डायरेक्टली स्पोर्ट्स से रिलेटेड थे, आसानी से वो आइडेंटिफाइबल है, उसमें कोई ओवरलैप की इशू नहीं है अगेन, लेकिन उसमें भी पूछा जा सकता है क्योंकि वो जो स्पोर्ट्स के रिलेटेड क्वेश्चन थे वो सारे के सारे मध्य प्रदेश के भी क्वेश्चंस हैं। And then information technology and communication technology, information and communication technology से रिलेटेड और जो मॉडर्न साइंस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चंस 9 से 10 के करीब उससे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इकोनॉमिक्स, वेरी इंटरेस्टिंगली इकोनॉमिक्स यानी कि Indian economics on the national level Madhya Pradesh से रिलेटेड तो है, परंतु जो इंडियन इकोनॉमिक्स है उसमें सिर्फ 4 से 5 क्वेश्चन पूछे गए थे। सो, सबसे ज्यादा जो मिनिमम अगर कंपोनेंट देखा जाए एग्जाम्स का, that came from the economics. इसके अलावा जो बाकी, बाकी बचे हुए क्वेश्चंस थे Current Affairs से रिलेटेड, इंटरनेशनल अफेयर्स जो कि साथ ही साथ एक दूसरे से एसोसिएटेड हैं, साइंस जो कि बेसिक साइंस होता है, and then some miscellaneous questions जो कि अराउंड एंड अराउंड 10 से 12 क्वेश्चंस थे। सो दिस क्वेश्चन, ये हमारा जो हमारा जो एनालिसिस है, डिस्ट्रीब्यूशन जो कि अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट्स है, हमें एक चीज तो बता रहा है। सबसे पहले कि अगर Madhya Pradesh public service commission paper clear करना है तो वेरी इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश स्पेसिफिक पे फोकस करना, यानी कि जो स्टेट की प्रिपरेशन है वो बाकी नेशन वाली जो बाकी दूसरा सिलेबस है उससे ज्यादा बेहतर तरीके से डिटेल में होनी चाहिए, राइट, क्योंकि 30% वहीं से आ रहा है। इसके अलावा अगर आपके पसंद के कोई दो टॉपिक आपने बहुत अच्छी तरह से करे हो, जैसे कि लेट्स से कि आपका एक पॉलिटी बहुत अच्छी तरीके से प्रिपेयर्ड था और ज्योग्राफी प्लस एनवायरनमेंट एक अच्छी तरह से प्रिपेयर्ड था, that means that you would put yourself in a situation जहां पे आपको बेसिकली कट ऑफ क्लियर होने की पूरी की पूरी संभावना है। इकोनॉमिक्स जनरली स्टूडेंट्स के लिए काफी ज्यादा प्रॉब्लम करता है। इंटरेस्टिंगली इनफ ये लक की बात है या फिर आप इस बात पर खुश मना सकते हैं जिनको इकोनॉमिक्स में थोड़ी सी समस्या आती है कि इकोनॉमिक्स का सेक्शन बहुत ही काफी कम था और वो भी जो पूछे गए हैं questions they are actually very basic also, तो यानी ये आपके लिए अच्छा था। हाँ, ये सरप्राइजिंग भी है बट then लेकिन ऐसा होता रहता है। Current affairs was not a huge section this year, ठीक है, 4 से 5 क्वेश्चंस Current Affairs के थे, उसमें से कुछ इंटरनेशनल वाले भी पूछ लिए हैं, कुछ साइंस से रिलेटेड भी पूछ लिए हैं। एंड द कोरोना वायरस जो कि एक साल से पढ़ पढ़ के हमने पूरी किताब के नोट्स बना लिए हैं, उसके ऊपर कोरोना वायरस से सिर्फ और सिर्फ एक ही क्वेश्चन था। क्वेश्चन uh, मैं वैसे बता देता हूं, उसमें क्वेश्चन में ये था कि मर्स, M E R S, S A R S और कोरोना वायरस और कोविड नाइनटीन, और पूछा गया था कि इनमें से कौन से कोरोना वायरस है। सो, ये कंफ्यूज मत होना इसके अंदर, सिर्फ Covid nineteen is not a corona virus, जो मर्स वायरस है, जो सार्स वायरस है और जो कोविड नाइनटीन है, ये सब ही एक फैमिली वायरस की फैमिली के वायरस हैं जिसको कोरोना वायरस कहा जाता है। Covid nineteen is novel corona virus, यानी कि जैसा कि पहले एग्जिस्ट नहीं करता था, नोवल है, नया नया पता चला उसके बारे में। कोरोना वायरस से एक ही क्वेश्चन आया एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग वो काफी सरल आसान था, जिसको भी थोड़ी सी भी समझ थी उसको आसानी से कर सकता था। अब हम क्या करेंगे कि हम ये जो टॉपिक वाइज स्पेसिफिकली क्वेश्चंस को एक बार डिस्कस करते हैं, देखते हैं और साथ ही साथ ये भी अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कि इसमें से डिफिकल्ट कौन सा था या मॉडरेट कौन सा था या फिर आसान कौन सा था।
ओवरऑल मैं आपको एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताने की कोशिश करूंगा। मोर और लेस इट वाज अ मॉडरेट, मतलब कि देर वर सम डिफिकल्ट क्वेश्चंस, जैसे आर्ट एंड कल्चर का जो पार्ट था वो थोड़ा सा डिफिकल्ट था, काफी डिटेल में पूछा गया था। लेकिन पॉलिटी में कुछ क्वेश्चंस काफी आसानी थे, 10 के करीब आसानी से किए जा सकते थे। 3-4 ज्यादा डिटेल्ड में बहुत ज्यादा रट्टा मारने की जिसमें जरूरत थी, then there were some difficulty level in that also. IT and communication tech के अंदर बिल्कुल इक्वल इक्वल है, 5 इजी हैं, 4 डिफिकल्ट हैं सरलता से। ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट और एग्रीकल्चर मोर और लेस मॉडरेट था, अगर आप अच्छी तरह से रिवाइज करके गए हैं तो उसको भी कर सकते थे। मध्य प्रदेश स्पेसिफिक बेसिकली डिस्कस करते हैं, राइट। तो अब हम इसको स्पेसिफिकली टॉपिक वाइज डिस्कस करेंगे। पहले हम वही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि मध्य प्रदेश से एसोसिएटेड है। एंड याद रखिए, just to remind you once again, we are doing the set A of the MPPSC prelims GS1, ठीक है। इसमें साथ आपको अगर अपना मार्क्स लगाना है तो मैं आपके साथ एक आंसर की भी शेयर कर दूंगा। इस पीडीएफ में आंसर की है, जैसे कि क्वेश्चन नंबर 1 से रिलेटेड, और सारे के सारे सेट के लिए है, set A, set B, set C, set D की, ठीक है। ये पूरी की पूरी है, अगर आप चाहें तो इसमें इसी स्लाइड में आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। दो मैं इसको अपने इस टेलीग्राम चैनल पे आपके साथ शेयर कर दूंगा, तो you can actually get the PDF और द आंसर की एंड दी जो हमारा पीडीएफ, आपको अगर किसी को ये क्वेश्चन पेपर की जरूरत है तो I will share it in the Telegram group T dot me slash Amit Kilot. चलिए अब बिना किसी डिले के सारी की सारी बातें हो चुकी हैं, let's begin with the questions. हम स्पेसिफिकली क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं और उनके आंसर्स को एक बार डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम जो क्वेश्चंस मध्य प्रदेश से एसोसिएटेड हैं उनसे करेंगे। हम जानते हैं कि अप्रॉक्सीमेटली 27 से 30 के करीब जो क्वेश्चंस हैं वो मध्य प्रदेश से एसोसिएटेड हैं। इस प्रकार से देखिए आपकी जो ये स्लाइड है इसमें आप देख सकते हैं क्वेश्चंस हैं and I have also mark the answer for you, मैंने इस समय आपके लिए मार्क किया हुआ है। जैसे पन्ना डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश का, किस मिनरल के लिए फेमस है, ठीक है। तो ये एक, अगर आप इसको देखोगे तो you will actually consider it easy. Madhya Pradesh में कोई भी रहने वाला है ये बहुत ही सरलता से जानता है कि भाई पन्ना डिस्ट्रिक्ट में हीरा मिलता है, ये बहुत ही आसान है, डायमंड है answer. Now this is something easy. तो हम इसी प्रकार से अब डिस्कस करते हुए चलेंगे कि कौन सा इजी है, कौन सा मॉडरेट है, कौन सा डिफिकल्ट है, राइट। अप्रॉक्सीमेटली वैसे आपको अगर एंड तक वेट ना करना पड़े, मैं आपको बता देता हूं, अगर आपने 60 से लेकर 70 के बीच में सवाल किए हैं, ठीक ठाक अटेम्प्ट किए हैं बेसिकली इसके अंदर, तो basically you have done a good job, ठीक है। मॉडरेट से मॉडरेट से मॉडरेट लेवल की इसकी डिफिकल्टी थी इस exam की, और अगर 60 से ऊपर का कहीं पर स्कोर बन रहा है, 70 के बीच के करीब बन रहा है, तो बेसिकली इसका मतलब आपने पेपर अच्छा किया है। Now we are discussing the set A. Set A का पहला क्वेश्चन यही है, Panna district of Madhya Pradesh is famous for which mineral, ठीक है। ये सेट ए का पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का पन्ना जिला किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? मैंगनीज, संगमरमर, अभ्रक और हीरा, ठीक है। इसका सीधा सीधा बहुत ही सरल आंसर था, diamond is the correct answer for it. Second, Chambal canal irrigation project is related with. अब जो चंबल कनाल इरिगेशन प्रोजेक्ट है वो कौन से बेसिन से रिलेटेड है? Now this is again not the part of the difficulty one. किसी को अगर नहीं पढ़ाई की है, मुझे लगता है कि इसको मॉडरेट डिफिकल्टी लेवल में देना चाहिए, ये यमुना बेसिन का पार्ट था, बट Any person who is prepared उसके लिए ये क्वेश्चन इजी भी हो सकता था, not a problem. Jawahar Sagar hydro electricity project, बहुत ही सिंपल सरल, कोई कॉन्सेप्ट नहीं है यहाँ पे, बेसिकली सिंपल इंफॉर्मेशन की ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। चंबल के ऊपर जवाहर सागर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट बन रहा है। I believe it's a very very easy question. Main crop of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh की मेन क्रॉप क्या होती है? गेहूँ होती है। ईजी और सरल सवाल है। So I think we have figured it out, right. अब हमें क्या करना है, हम ये क्वेश्चंस जो हमने एनालिसिस किया है depending on the distribution of the question, अब हम उसको एक एक करके करेंगे। सबसे पहले हम मध्य प्रदेश के स्पेसिफिक क्वेश्चन करेंगे 27 से 30, and then will go with the polity and so on आने वाले फिर उस प्रकार से। अब इस समय हमने मध्य प्रदेश से रिलेटेड क्वेश्चंस करना स्टार्ट कर दिया है। जो ये आप क्वेश्चन नंबर देख रहे हैं, ये क्वेश्चन नंबर सेट ए से रिलेटेड है, राइट। सेट ए में 3 नंबर का जो क्वेश्चन है वो Jawahar Sagar hydro electricity project और ऑन the which river, Chambal के ऊपर है, and it is a question related to Madhya Pradesh, Madhya Pradesh से एसोसिएटेड है। Let's go for it. Who was the original founder of the Bhopal state? Again question तो अब हमें पता ही चल चुका है कि मध्य प्रदेश से है। Dost Mohammad Khan is the correct answer. Dost Mohammad Khan is the absolutely correct answer इसके अंदर। अब मॉडरेट लेवल डिफिकल्टी नहीं होनी चाहिए क्योंकि भोपाल के फाउंडर का जो नाम है वो किसी भी मध्य प्रदेश के इतिहास की किताब में बहुत ही आसानी से दिया होता है। I will consider it, it's also easy one. चलिए अब आते हैं 22 नंबर के क्वेश्चन पर। इसको आप थोड़ा सा डाउट में रख सकते हैं, बिल्कुल डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इसकी इंफॉर्मेशन मुझे भी अभी तक नहीं पता चली है, तो इसको बाद में ही कंफर्म करेंगे कि राजा वीर सिंह देव की कैपिटल क्या थी। Now we keep it in the difficult position, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर मुझे अभी नहीं मिला है तो मैं इसको अपने टेलीग्राम ग्रुप में आपको बता दूंगा। अच्छा, भीमबेटका वाज डिस्कवर्ड बाय, अब Bhimbetka was discovered by doctor Vishnudhar Wakankar. ये जो क्वेश्चन है अगर आपको डिफिकल्ट लगता है तो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी जो क्लास है, एनसीईआरटी की जो आर्ट एंड कल्चर की किताब है, उसके पेज नंबर 3 पर डायरेक्टली भीमबेटका मध्य प्रदेश की जो केव्स हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है, और उसी पेज पर इंफॉर्मेशन दी गई है the caves of Bhimbetka were discovered by the eminent archaeologist V S Wakankar. ये इमीडिएटली मुझे पता चल गया था ताकि मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन दे दूं, ध्यान दे दूं, मैं आपको बता दूं कि बेसिकली एनसीईआरटी से बड़े बेसिक क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं जो कि बिल्कुल सामने पहले 2-3 पन्नों पर ही पूछे गए थे। मतलब देयर इज अ अब इसको अगर कोई कहता है डिफिकल्ट लेवल है तो मेरा उसको यही जवाब है कि देखिए जब एनसीईआरटी के सिंपल सरलता से पूछा लिखा गया है तो इसको डिफिकल्ट मानना थोड़ा सा गलत होगा। इट्स अ क्लियर कट कि डॉक्टर विष्णुधर वकनकार ने बेसिकली भीमबेटका की खोज की थी। क्लियर है। Which is the most common tribe in Madhya Pradesh? Mark नहीं है लेकिन मैं बता देता हूं, इसका आंसर है भील। ठीक है, इजी है, सरल है, नॉट अ डिफिकल्ट क्वेश्चन, बहुत ही कॉमन नॉलेज है। मध्य प्रदेश में भील प्रजाति, भील जनजाति के जो लोग हैं वो पाए जाते हैं, not a doubt about it. चलिए ये वाला इंफॉर्मेशन को याद रखिए, ये आर्ट एंड कल्चर की इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी की किताब है, इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी।
सीधा सीधा वहां से क्वेश्चन पूछा गया था। अब ये बात आप ध्यान रखिए हमेशा इसी प्रकार से क्या होता है। देखिए, जब मध्य प्रदेश के exam की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर उसमें एनसीईआरटी क्वेश्चन में कोई मध्य प्रदेश स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन है, that becomes doubly important for you. आप समझे मेरी बात को। मध्य प्रदेश के लिए आप मध्य प्रदेश की किताबें तो पढ़ते ही हैं, राइट। मध्य प्रदेश का इतिहास पढ़ना है, वहाँ की ज्योग्राफी पढ़नी है, वहाँ का इकोनॉमिक्स पढ़ना है, that is no doubt about it. But आप एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए एनसीईआरटी बुक्स को भी पढ़ते हैं। एक सिंपल सा सरल सा अपना नोट बना लीजिए कि एनसीईआरटी में जहां पे भी मध्य प्रदेश की इंफॉर्मेशन है वो आ जाती है डबली इंपॉर्टेंट, वो सबके सबके लिए डबली इंपॉर्टेंट हो जाती है। चलिए मध्य प्रदेश से आने वाले अगले और क्वेश्चन पूछते हैं। पद्मश्री भूरूबाई, भूरूबाई जी किस लिए फेमस है? भूरूबाई जी पेंटिंग बनाती है। सरल क्वेश्चन है ये। डिफिकल्ट अगेन ये वाली सरलता, it depends, सरलता और जो डिफिकल्टी है वो बेसिकली स्टूडेंट के ऊपर रहता है। मैं कह देता हूं इसको आप मॉडरेट मान लीजिए, आर्ट एंड कल्चर में भी आ सकता है इसको। Kailash Satyarthi was born in which district of the Madhya Pradesh? Kailash Satyarthi Nobel Prize laureate है, वो मध्य प्रदेश के हैं। उन्होंने मलाला यूसुफजई के साथ नोबेल जीता था। ये बात बहुत ज़रूरी है किसी भी मध्य प्रदेश के बालक के लिए जानना कि भाई वो कहाँ से है। And it is a very easy, it's a basic thing. भाई मध्य प्रदेश से कोई नोबेल लॉरिएट निकला है तो उसका जन्म स्थान तो पता होना चाहिए, वो है विदिशा से। क्लियर है, सरलता की बात है। साढ़े सात सौ मेगावाट का सोलर पावर प्लांट कहाँ पर लगाया गया है मध्य प्रदेश में? एसोसिएटेड रीवा डिस्ट्रिक्ट में लगा हुआ है। समर सरलता की बात है। अच्छा, Madhya Pradesh state election commission किस दिन कॉन्स्टिट्यूट हुआ? यहां पर हम थोड़े से डिफिकल्टी उसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है। पॉलिटी का भी क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का भी क्वेश्चन है। अब इसके अंदर एक तो इन्होंने आंसर में क्वेश्चंस भी बहुत तरीके डिफिकल्ट से दिए हुए हैं। They are asking for the exact date और ऑप्शन दिए हैं फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई, यानी कि बहुत अच्छी तरह से याद है, हल्का फुल्का पढ़ के भी निकल गए हो तो एग्जैक्टली आइडेंटिफाई करना मुश्किल नहीं होगा। बट मध्य प्रदेश का जो स्टेट कमीशन, इलेक्शन कमीशन है, उसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था एक फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को। सीधा सीधा सरल, मतलब एज इनकी पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है, काइंड काइंड ऑफ ए डिफिकल्ट। इसके बाद ये क्वेश्चन भी बड़ा ज्यादा डिफिकल्ट है, under which provision the Madhya Pradesh Public Service Commission has been constituted. यहां पर भी इन्होंने वही किया है, बेसिकली बहुत ही स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन आपसे मांगी है। Section 118(2 of the State Reorganisation Act, section 118(3 of the, मतलब it is a complex issue, ये काफी ज्यादा समझदारी का इशू था, तो ये भी डिफिकल्टी लेवल इसके अंदर काफी बढ़ गया है। What was the real name of the national poet Balkavi Bairagi? Balkavi Bairagi का नाम नंदराम दास था। 41 related to the Madhya Pradesh. ये जो बालकवि बैरागी मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, हेंस इस क्वेश्चन को मैंने मध्य प्रदेश में रखा है। In which of the city Madhya Pradesh the parikram of 7 C 9 Narayan and 84 Mahadevs were completed? Ujjain. ये इजी है, उज्जैन में इसमें आइडेंटिफाई करना मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को किसी प्रकार की मुश्किल हुई होगी, जिन्होंने भी बेसिकली ये प्रिपरेशन किया हुआ है। आर्ट एंड कल्चर में बहुत आसानी से, सरलता से, it's kind of open information, difficulty नहीं होगी इसके अंदर। Let's go with the what was the actual name of Tantya Bhil. अब अगर ये नहीं क्वेश्चन आता था तो बेसिकली इसके अंदर थोड़ा सा ह्यूरिस्टिक यूज कर लेना था कि भाई ऑप्शंस में सिर्फ स्पेलिंग बदल के दिया हुआ है, तांतिया भील का नाम तांतिया ही था, बस स्पेलिंग का थोड़ा सा डिफरेंस दिया हुआ है। आंसर दीजिए इसके अंदर। Seems like an easy one, not a difficult one.
Who among the following governors of Madhya Pradesh has been the chief minister of Haryana? हम्म, ये इंफॉर्मेशन आपको हो सकता है डिफिकल्ट हो सकती थी, याद करना काफी मुश्किल होता है, और ये बात को आइडेंटिफाई करना कि वो चीफ मिनिस्टर ऑफ हरियाणा हुआ करते थे और उसके बाद बेसिकली गवर्नर बनते हैं, that was a very difficult version, no doubts about it. इसको आप डिफिकल्टी लेवल पर ले जा सकते हैं। भगवंत दयाल शर्मा जी पहले चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे हरियाणा के, and then he became the governor of Madhya Pradesh. चलिए सतहत्तरवां क्वेश्चन सेट ए में पूछा गया है कि which of the following chief ministers of Madhya Pradesh have not held the office of the leader of opposition in Madhya Pradesh legislative assembly. ठीक है, इन दोनों, इन चीफ मिनिस्टर्स में से कौन अपोजिशन के कभी भी लीडर नहीं रहे हैं। ठीक है, अगेन इसको आइडेंटिफाई करना, ये जो नेम्स है और उनकी पूरी की पूरी हिस्ट्री, इतिहास को जानना, मुझे लगता है आप लोगों को किसी प्रकार की मॉडरेट से लेकर डिफिकल्ट लेवल के बीच के अंदर ही पुट करेगा। सरल क्वेश्चन नहीं था इस वाले बारे में। ठीक है, दिग्विजय सिंह और मोतीलाल वोरा वो हैं जो कि चीफ मिनिस्टर तो रह सके हैं, रह चुके हैं मध्य प्रदेश के, लेकिन लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं रहे हैं लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर। कर लीजिए इसको, मार्क कर लीजिए अब अपने अपने। अठहत्तरवें क्वेश्चन पर आ जाते हैं। Select the correct order of proceedings of the Madhya Pradesh legislative assembly. Madhya Pradesh legislative assembly की बताना है कि ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं किस अल्फाबेटिकल, किस क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर के अंदर फॉलो किए जाते हैं। मैम ये पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है, इन्होंने स्पेसिफिकली बोला मध्य प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली का है, दो आप इसको पॉलिटी का क्वेश्चन समझकर भी कर सकते थे। आप इसको अंदाजा लगा सकते हो कि चाहे लोकसभा हो या फिर बेसिकली किसी भी स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली हो, उसमें सबसे पहले गवर्नर एड्रेस ही होता है, फर्स्ट वन। अब ये अगर आप इसमें सिर्फ और सिर्फ ये जजमेंट लगा लेते कि भाई इन सारे ऑप्शंस में oath, introduction, governor, mention of death, legislative assembly या लोकसभा जब भी स्टार्ट होती है तो लोकसभा में प्रेसिडेंट एड्रेस सबसे पहले होता है और लेजिस्लेटिव असेंबली में गवर्नर एड्रेस सबसे पहले होता है। अगर आप यहां तक पहुंच जाते तो ये आंसर ऑटोमेटिकली आपसे वहीं पर हो गया था। आपको इस बारे में जानना जरूरी नहीं था कि उसके बाद ओथ एंड अफर्मेशन होती है, फिर मेंशन ऑफ डेथ होता है, उसके बाद इंट्रोडक्शन ऑफ द मिनिस्टर्स होती है। You actually did not need that kind of information. सीधा बताते गवर्नर एड्रेस सिर्फ टू एक ही ऑप्शन के अंदर था। C is the correct answer for the 78। 79, which among the following chief justice of Madhya Pradesh High Court has not been the judge at Supreme Court of India? Non doubtably, non negotiably, थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, ठीक है। एक तो स्पेसिफिकली सारे के सारे जजेस का नाम भी पता हो और फिर ये भी पता हो कि उसमें से सुप्रीम कोर्ट के कौन जज बने और फिर उसको याद करके यहाँ पर पहचान लेना। So it would have been a difficult one. लेकिन जस्टिस एस के जहां हैं जो कि chief justice of Madhya Pradesh high court तो रहे हैं, परंतु फिर वो सुप्रीम कोर्ट के जज नहीं बने थे। What percentage of the total forest area of Madhya Pradesh teak trees are found? अच्छा, यहां पर देखिए कैच आ जाता है इसमें इंटरेस्टिंग वाला। क्यों? क्योंकि आपने जो इंफॉर्मेशन याद की है वो है अप्रोक्सीमेटली 17 पॉइंट कुछ परसेंट, राइट? 17 पॉइंट से फाइव, 17.5 से ऊपर है, 7.7 या 8 के करीब है जो डेटा आपके पास है। वेयर इसमें एग्जैक्ट डेटा नहीं दिया हुआ है, इसमें अबाउट 15% या अबाउट 20% किया हुआ है। अब इसमें आपको जो बेसिक पांचवी क्लास में राउंड ऑफ का जो प्रिंसिपल था वो लगाना था। अगर 17.5 से नीचे रहता तो आप राउंड ऑफ करोगे तो उसको 15% मानोगे, लेकिन अगर 17.5 से ऊपर है 17.5 से ऊपर यानी 6, 7, 17.18, 19, तो उसको राउंड ऑफ करेंगे तो इसका आंसर आएगा 20%। इसमें इस समय अगर किसी बात पर डिबेट है, कहीं पर आप किसी आंसर की में इसको 15% देखते हैं तो याद रखिए क्योंकि वो 17.5% से ऊपर है जो आपने डेटा पढ़ा हुआ है टीक ट्रीज का मध्य प्रदेश में, तो उसको राउंड ऑफ करेंगे तो वो अप्रॉक्सीमेटली 20% ही माना जाएगा। सरल बात है। Betwa river originate from Vindhyan hills. ये क्वेश्चन इतनी बार पूछा जा चुका है कि ये एकदम सरलता से माना जाएगा। भाई नदियां कहां से ओरिजिनेट करती हैं, ऐसा कोई मतलब, और मध्य प्रदेश के exam में ऐसा ना पूछा जाए कि मध्य प्रदेश की नदी कहां से ओरिजिनेट करती है। Second, it is not difficult. Betwa river जो है विंध्या हिल से निकलती है, ये कोई नई बात नहीं है, ये सब हम जानते हैं। इजी क्वेश्चंस में इसको काउंट कीजिए आप। In which part of Madhya Pradesh annual variation in temperature is maximum? No doubts about it, थोड़ी सी डिफिकल्टी हो सकती है इसके अंदर। ज्योग्राफी का चैप्टर पढ़ने के बाद जो फोटोज थी टेम्परेचर की उसको एनालिसिस भी करना था, जो कि हम कई बार वो स्टेप छोड़ देते हैं, किसी भी फोटो को या मैप को देख के उसको एनालिटिक या आर्टिकुलेट करने की कोशिश नहीं करते हैं। आंसर मैं बता देता हूँ, जो टेम्परेचर वेरिएशन मैक्सिमम है वो यूजुअली नदर्न पार्ट में होती है। वेरिएशन का मतलब क्या हुआ, देखिए मध्य प्रदेश अगर हम ऐसे देखते हैं तो ये हो गया साउथ पार्ट, ये हो गया north part, right. North part का वेरिएशन का मतलब यह है कि गर्मियों और सर्दियों में जो टेम्परेचर है उसके बीच का डिफरेंस कितना होता है, that is what. तो जो साउथ पार्ट है वहां पे एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल मैं आपको देता हूं कि गर्मियों में लेस से लीजिए कि यहां पर 45 डिग्री का टेम्परेचर पहुंच जाता है, तो सर्दियों में यहाँ पे जो एवरेज टेम्परेचर है वो 25 डिग्री का है, तो जो डिफरेंस आया वो सिर्फ और सिर्फ 20 डिग्री का है। उसी प्रकार से नॉर्थ में, नॉर्थ में ये होता है कि ये 45 डिग्री का है, लेकिन सर्दियां यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा साउथ के रिलेटिव में थोड़ी सी ज़्यादा होती हैं, तो यहाँ पर लेट्स से कि 20 है या 15 डिग्री है, तो जो वो वेरिएशन है, जो डिफरेंस समर और नॉर्थ के टेम्परेचर्स में, वो थोड़ा सा ज़्यादा है। And this is what they were asking, ऐसा मध्य प्रदेश के उत्तरी इलाकों में होता है। Average temperature increases in summer in Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में टेम्परेचर इंक्रीज होता है और फिर उसके बाद डायरेक्शन पूछी गई है, साउथ से नॉर्थ की तरफ बढ़ते हुए जाएंगे तो ये टेम्परेचर बढ़ता हुआ दिखेगा, ठीक है। According to 2011 census, which district of Madhya Pradesh is having highest sex ratio? Balaghat. अब सवाल ये है, ये आप इसको डिफिकल्ट लगाओगे, इजी लगाओगे, ये क्वेश्चन सेक्स रेशियो से और मध्य प्रदेश के सेंसस से रिलेटेड क्वेश्चन, ऐसा नहीं है कि यूपीएससी सॉरी mppsc Prelims हर बार पूछता ही पूछता है। सो अगर ये नहीं आया था तो ये बेसिकली गलती थी, स्टूडेंट की गलती थी कि इसको प्रिपेयर करके नहीं गए, क्योंकि mppsc Prelims क्वेश्चन में सेंसस से एसोसिएटेड और सेक्स रेशियो से एसोसिएटेड क्वेश्चंस रेगुलरली आते रहे हैं। I will not consider it as a difficult one. Growth rate in the crop sector of Madhya Pradesh, भाई ये इतना डिफिकल्ट था कि इसको तो छोड़ ही देना चाहिए था। एक तो 2021 में exam ले रहे हैं और सवाल पूछ लिया है 2017 और 16 का, ठीक है, difficult level out and out clear. इसका आंसर तो मुझे भी बड़ी मुश्किल से मिला था, 34.14% और वेरी एग्जैक्ट पूछा गया है। Tremendously difficult, highly difficult to realise this, तो इसको तो मोस्ट प्रोबेबली छोड़ देना ही बेहतर था ये क्वेश्चन को। चलिए, which of the following mineral is only found in Madhya Pradesh?
कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन नहीं है, ये डायमंड बेसिकली है, आसान है। बाकी आप देख सकते हैं कॉपर, मीका, आयरन, जब आप सोचेंगे तो पूरे के पूरे देश में और कहाँ कहाँ पर ये मिनरल्स मिलते हैं तो आपको बहुत आसानी से उसके नाम भी याद आ जाएंगे। In which city Madhya Pradesh tribal museum is situated? Bhopal. सरल क्वेश्चन। तो इस प्रकार से स्टार्टिंग से लेके 99 तक हम लास्ट में पहुंच गए हैं और ये हमारा सेट ए के अंदर अप्रॉक्सीमेटली मैंने आपको 27 क्वेश्चंस कराए हैं जो कि स्पेसिफिकली मध्य प्रदेश से एसोसिएटेड थे। ठीक है, स्टार्टिंग का पहला क्वेश्चन और लास्ट में फिर बढ़ते रहते हैं मध्य प्रदेश के क्वेश्चंस पर, एंड 99 क्वेश्चंस पर स्पेसिफिकली रिलेटेड टू मध्य प्रदेश। इसमें मुझे लगता है कि जो ये 27 से 30 क्वेश्चंस थे, ठीक है, इसमें से आप सरलता से, जिसने प्रिपेयर किया है, जिसने मध्य प्रदेश वाली पूरी की पूरी किताब अच्छी तरह से पढ़ी है, रिवाइज की और कुछ मॉक टेस्ट लगाए थे, वो आसानी से इसमें से 20 क्वेश्चन बहुत ही कर सकता था। And there were 3 to 4 questions जो कि मोस्ट प्रोबेबली इसके अंदर छोड़ने पड़ते, जैसा ये क्वेश्चन हो गया, this was not a question जो कि सरलता से किया जा सकता था, तो आसानी से आप इसमें से 3 से 4 क्वेश्चन छोड़ भी सकते थे। And then there were 5 to 6 question जो कि मॉडरेट डिफिकल्टी के थे, ठीक है, मोर और लेस। या फिर आप उल्टा आप ये कह सकते हैं कि 15 थोड़ा सरलता से हो सकते थे और उसके बाद जो बाकी 10 के करीब थे moderate difficulty, and then 3 to 4 to 5 question जो थे जो, जो कि आपको छोड़े जा सकते थे। बट ये बात ये है कि कट ऑफ क्लियर होगी या नहीं होगी वो बेसिकली इसी सेक्शन से पता चलेगा, राइट। जिसने मध्य प्रदेश अच्छी तरह से प्रिपेयर किया है वो कट ऑफ क्लियर करने वाला है। अगर मध्य प्रदेश नहीं अच्छी तरीके से परफॉर्म किया था तो इस समय कट ऑफ में डेफिनेटली प्रॉब्लम आने की 100% प्रोबेबिलिटी है। चलिए अब हम दूसरे वाले सेक्शन पर बढ़ते हैं। दूसरे वाले सेक्शन में हम देखेंगे कि आईटी और कम्युनिकेशन से एसोसिएटेड कौन से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। मध्य प्रदेश के Prelims के सिलेबस में स्पेसिफिकली अलग से यूजुअली ये क्वेश्चन जो आईटी, टेक्नोलॉजी, कम्युनिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन हर exam में पूछे जाते हैं, बट mppsc Prelims में स्पेसिफिक सिलेबस में अलग से मेंशन्ड है। And owing to speciality, owing to the importance of this topic, कम से कम 9 से 10 क्वेश्चन स्पेसिफिकली इस टॉपिक से पूछे गए थे। मतलब कि ये टॉपिक छोड़ के जाना अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना था कि पेपर होगा नहीं अगर ये पेपर छोड़ के चले गए तो। एंड इसमें बिल्कुल क्लैरिटी है। इसमें वियर्डली इनफ 4 क्वेश्चन आसान है और 4 क्वेश्चन हार्डकोर डिफिकल्ट है करना, मतलब जिनको थोड़ा सा मुश्किल था। चलिए हम देखते हैं इसके अंदर क्या क्या हुआ है। सबसे पहले आ जाते हैं according to Gartner 4 phase maturity model can be arranged in, और उसके बाद फिर उन्होंने इंफॉर्मेशन का 4 phase maturity, information, interaction, transaction and transformation. अगर आपका जो ग्रेजुएशन सब्जेक्ट है इससे एसोसिएटेड था तो आप कर सकते थे, वरना इसमें भनक भी नहीं लगती कि ये कौन सी चीज है और कहां से आई थी। हाईली डिफिकल्ट क्वेश्चन पे अगर आप देखा जाए तो। दूसरा, a social network can be represented as, ठीक है, ये कॉमन सेंस का क्वेश्चन था, you would not need to read it, सरल क्वेश्चन था। Social network can be represented as a graph, एक ग्राफ में आप पूरे के पूरे जो सोशल नेटवर्क है उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। दो, देयर वाज ए पॉसिबिलिटी कि आपको अगर सब्जेक्ट आपने पढ़ा हो तो आपको ये बड़ी अच्छी तरह से मेंशन हो जाता था। ऐसा नहीं है कि इतना सरलता से कॉमन सेंस से आ जाएगा, बट स्टिल Any person who have read IT and communication और स्पेसिफिक ये क्वेश्चन नहीं पढ़ा, वो एक कैलकुलेटेड गेस मार सकता था इसके ऊपर ग्राफ के बारे में। IPv6 protocol defines an IP address of 128 bit. Basic information, okay, this is basic, uh, person should know about it. अगर नहीं पता है तो फिर बेसिकली हमारी खुद की गलती है, राइट, कि ये सब्जेक्ट हमने, टॉपिक हमने प्रिपेयर अच्छी तरह से नहीं किया है, बट सरल है। IPv6 protocol जो होता है वो IP address 128 bit में देता है, no doubts about it. It is a method of making automatic predictions about the interest of a user by collecting preferences. अच्छा, ये कहना क्या चाहता है इस क्वेश्चन को समझिए। एक ऐसा मेथड जिसमें ऑटोमेटिक प्रिडिक्शंस होती हैं यूजर के इंटरेस्ट की बाय कलेक्टिंग प्रेफरेंसेस। यानी आप एक एप्लीकेशन के यूजर हैं, आप क्या प्रेफर करते हैं। एक एग्जाम्पल के तौर पे अमेजॉन जब आप खोलते हैं तो आपकी प्रेफरेंस किस किस चीज की है। वो do you prefer a phone, do you prefer toys, do you prefer a dress, आपकी क्या प्रेफरेंसेस है, इस बात की प्रिडिक्शन करना बाय कलेक्टिंग प्रेफरेंसेस। ठीक है, यानी आपने एक बार फोन सर्च किया तो वो जो एल्गोरिदम हो गया एप्लीकेशन का, वो इस बात पे जजमेंट कर लेगा कि शायद आपको फोन्स पसंद है। अगर आपने दो बार कर दिया तो वो फिर बिल्कुल श्योर हो जाएगा। फिर आपने फोन का मॉडल कौन सा सर्च किया है, शायद उससे वो आपकी धीरे धीरे प्रेफरेंस को प्रिडिक्ट करने की कोशिश करेगा। ये जो प्रोसेस होता है it is known by the name of the collect, collaborative filtering. Difficult in the sense कि आपको पढ़ के ही जाना होता है, बिना पढ़ के तुक्का नहीं मारा जा सकता था, बिना सोचे समझे कि करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल था। Which is not a type of secondary memory. Easy question, common sense के द्वारा कराया किया जाने वाला। सेकेंडरी मेमोरी कौन सी नहीं है। अब इसके अंदर आप देखो USB pen drive, pen drive आप अपने लैपटॉप में निकाल सकते हो, डाल सकते हो। कोई मूवी है दो चार जीबी की, वो पेन ड्राइव में डालो, पेन ड्राइव से निकाल लो। सेकेंडरी मेमोरी है, यानी कंप्यूटर की जरूरत, कंप्यूटर को जरूरत नहीं है पेन ड्राइव की। हार्ड डिस्क और सॉलिड स्टेट ड्राइव, ये जो दोनों की दोनों मेमोरी है ये बदली जा सकती हैं। वैसे तो आपके कंप्यूटर में एक ही होती है, लेकिन बदली जा सकती है अगर आप चाहें तो। अगर अपने चाहें तो अपने कंप्यूटर में S S D one twenty eight G B से बढ़ाकर दो सौ छप्पन जीबी की करा लो, हार्ड डिस्क बढ़ाकर पाँच सौ बारह जीबी से लेकर एक टीबी की करवाई जा सकती है। However, random access memory is the primary memory. वो आपके कंप्यूटर को फंक्शन करने के लिए चाहिए ही चाहिए, जरूरी ही है। आप अपने कंप्यूटर पर <clears throat> हार्ड ड्राइव एक्स्ट्रा बाहर से एक्सटर्नल जोड़ सकते हो, सॉलिड स्टेट ड्राइव एक्सटर्नल जोड़ी जा सकती है, यूएसबी पेन ड्राइव एक्सटर्नल जोड़ी जा सकती है, सिर्फ और सिर्फ रैंडम एक्सेस मेमोरी एक्सटर्नली नहीं जोड़ी जा सकती है। इसका मतलब आप इसमें से ऑड मैन आउट को अगर आइडेंटिफाई कर लेते तो आंसर सीधा सीधा रैंडम एक्सेस मेमोरी निकल सकता था। What is XML stands for? Extensible Markup Language. ये चीजें कॉमन है, जो भी इंटरनेट यूज करता है उसके सामने ये रेगुलरली चीजें आती रहती हैं। बट यस, उसकी जो फुल फॉर्म है वो कई बार हमें याद ही, हमने कभी सुनी भी नहीं होती है, कई बार याद भी नहीं होती है। डिफिकल्टी लेवल इसका डिफिकल्ट ही रहेगा, ये मॉडरेट नहीं माना जाएगा। Microwaves are electromagnetic waves having frequencies in the range of, One gigahertz to three hundred gigahertz. हमने study iq पर कई बार हमें जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है उसकी कई बार डिस्कशन की है सेवरल ऑफ द वीडियोस में। एंड माइक्रोवेव्स की जो फ्रीक्वेंसी है वन गीगाहर्ट्ज से तीन सौ गीगाहर्ट्ज तक होती है। ये थोड़ी सी बेसिक फिजिक्स की नॉलेज है नौवीं से दसवीं कक्षा की, तो जिसने पढ़ा था उसको आना चाहिए था। ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है। Blowfish is a type of symmetrical encryption algorithm, very difficult. मतलब जिसने पढ़ा, जिसको नीश है, जिसका याद है, जिसका सब्जेक्ट है ये, वो वही आंसर कर सकता था। बाकी अगर किसी ने छोड़ा हो तो निराश मत हो, बहुत सारे लोगों ने छोड़ा ये वाला। और तीसरे वाला और छोड़ा है, what does PUMA stands in the context of robotics. तो जो रोबोट वोबोट बनाते हैं वहां पर एक शब्द का प्रयोग होता है प्यूमा। प्यूमा का मतलब होता है programmable universal machine for assembly. दोनों क्वेश्चन अगर देखे जाएं तो बहुत ही स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन और स्पेसिफिक नॉलेज और स्पेसिफिक फैक्चुअल ऑब्जेक्टिव डेटा को याद करने की जरूरत थी। तो there is a huge possibility कि आप में से कई सारे लोगों ने इसमें से, इन दोनों टॉपिक्स में से कई सारे क्वेश्चन छोड़े हैं। देखिए 57 भी छूटने लायक क्वेश्चन था, 60 भी डिफिकल्ट था, एंड फोर्थ और ये फिफ्थ, ये वाले दोनों के दोनों डिफिकल्ट क्वेश्चन थे। तो चार क्वेश्चन तो ऐसे थे जो कि डीप अगर पढ़ के गए हो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को तब भी बेसिकली ना हो तो इसमें कोई शक की बात नहीं है। हाँ, जो कोई इंजीनियर था हमारा, कम्युनिकेशन आईटी इंजीनियर कोई था, वो प्रोबेबली इसको आसानी से कर पाएगा। बियॉन्ड दैट आर्ट्स वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए डेफिनेट डिफिकल्टी थी। इंडीड आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स के लिए तो एक्सएमएल में भी प्रॉब्लम आ सकती थी, एंड मोर और लेस 59 और 58 प्रोबेबली कर ही देना चाहिए था आप लोगों को, ठीक है। ये हमारे हो गए आईटी एंड कम्युनिकेशन वाले। और अब इसके बाद आता है जो कि एक्चुअली में पेपर क्लियर करने के लिए तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज था। देखिए आईटी एंड कम्युनिकेशन जो था वो पेपर क्लियर नहीं हो सकता उससे, लेकिन उसको पढ़ के इसलिए जाना होता है कि एटलीस्ट चार पांच इजी क्वेश्चन अगर आए तो उससे डेफिनेटली हो जाए। पेपर क्लियर हुआ है दो चीज़ों से मेरे हिसाब से। पहले वाला तो मध्य प्रदेश की पूरी इंफॉर्मेशन जिसको अच्छी तरह से आती है, एंड देन द पॉलिटी, क्योंकि बहुत ही अधिक क्वेश्चन पूछ लिए गए, 16 से 17 क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ पॉलिटी के पूछ लिए गए। So it was very necessary कि ये सब्जेक्ट बहुत अच्छी तरह से प्रिपेयर्ड हो, because they have asked some difficult questions, थोड़ा सा जिसके अंदर ज़्यादा मेहनत लगेगी जिसको करने में, वो क्वेश्चंस इन्होंने पूछे हैं। देखिए सबसे पहले which of the following states and their respective chief ministers, कौन कौन से मुख्यमंत्री हैं जो कि बाद में प्रधानमंत्री बने। तो जो बच्चा पहले खुश हो गया होगा ये सोच के कि नरेंद्र मोदी जी को तो मैं एक सेकंड में पहचान लूंगा, वो तो गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, तो लेकिन उनका धोखा मिल गया उसको। क्यों? क्योंकि सारे के सारे नरेंद्र मोदी वाला ऑप्शन उन्होंने दिया ही नहीं, हर एक में थर्ड था। ठीक है, इसको मैंने पॉलिटी में इसलिए डाला है क्योंकि ओवरलैप है, राइट। इसको राज्य व्यवस्था पढ़ते वक्त ही आप ये इंफॉर्मेशन पढ़ेंगे कि जो मुख्यमंत्री है वो प्रधानमंत्री बने हैं। नेवरदलेस इसका आंसर है डी, यानी कि पीवी नरसिंह पीवी नरसिम्हा राव पहले आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, बाद में प्रधानमंत्री बनते हैं। उसके बाद मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई पहले मुंबई के प्रधान, अ, मुख्यमंत्री थे, then he becomes prime minister later on. H D Deve Gowda, H D Deve Gowda Karnataka के पहले चीफ मिनिस्टर थे, then he becomes the prime minister. And the Charan Singh basically finally goes to Uttar Pradesh.
Undivided Uttar Pradesh, right. Uttar Pradesh को अब दो भागों में बांट दिया गया, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में। तो पहले जब उत्तर प्रदेश पूरा उत्तर प्रदेश हुआ करता था तब चरण सिंह उसके मुख्यमंत्री हुआ करते थे, and later on he went on to become the prime minister. इसको करते हुए मैं भी खुश हो गया था, मैंने कहा कि मैं तो पहचान लूंगा, नरेंद्र मोदी जी के बारे में तो जानते ही हैं। फिर देखा कि उन्होंने ऑप्शन ऐसे ही दे रखा है, ई में सभी सभी थर्ड दे दिया है। <laughs> चलिए, which of the following type of जजेस, सुप्रीम कोर्ट में कौन कौन से जजेस अपॉइंट किए जा सकते हैं। हमारी studyiq पे इंडियन पॉलिटी की एक सीरीज चल रही है, डेफिनेटली उसको सर्च कीजिएगा, इंडियन पॉलिटी studyiq. उसमें सुप्रीम कोर्ट के चैप्टर में ये स्पेसिफिकली कराया गया था, ठीक है। इंटरेस्टिंग बात यह है, ये कंफ्यूजिंग क्यों हो सकता है कि क्या सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस अपॉइंट हो सकते हैं और एडिशनल जजेस अपॉइंट हो सकते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस हो सकते हैं, एडिशनल नहीं होते हैं, वेयर हाई कोर्ट में एडिशनल भी होते हैं। यही यहां पर कैच था। थोड़ा सा ऐसा नहीं है कि सरल क्वेश्चन है, देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि आपके अंदर डिफिकल्टी आ सकती है, बट फिर भी किया जा सकता था विद स्लाइट मोर डिफिकल्टी। थोड़ा सा इसका इंक्लिनेशन डिफिकल्ट लेवल पर ही है, बट इसमें एडहॉक जजेस यस सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंट किए जा सकते हैं, एडिशनल जजेस नहीं अपॉइंट होते हैं, एडिशनल जजेस होते हैं अपॉइंट हाई कोर्ट के अंदर। चलिए सोलहवें के अंदर आते हैं, it shall be the duty of the controller and auditor general to audit all receipts which are payable to consolidated fund और audit and report on accounts of stores any office और डिपार्टमेंट ऑफ द यूनियन। सरल सा सवाल पूछा गया है कि controller and audit general India क्या क्या ऑडिट करता है, ठीक है। चैप्टर भी खोल लिया एक बार कैग का, एक बार पूछ लिया अपने दिल में कि कैग ये जो ऑफिस है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, करता क्या है, सरलता से पता चल जाएगा कि दोनों के दोनों करने थे ये, ठीक है। अगर नहीं क्वेश्चन खोला है तो फिर ये साउंड कर रहा होगा कि सर बहुत डिफिकल्ट था, बट दैट ओनली हैपन्स जब आपने खोला नहीं था। Which is not included in the committee to recommend name of the appointment of chairpersons and members of the state human right commissioner, ठीक है। तो स्टेट ह्यूमन राइट्स जो बॉडी होती है उसके कमिश्नर को अपॉइंट करने के लिए बेसिकली उसके अंदर गवर्नर को नहीं रखा जाता है। डिफिकल्ट है, मैं नहीं मानता इसको आसान मानना, ये थोड़ा सा आपको डिफिकल्टी आई होगी, स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन पे है, ठीक है। How many days an appeal can be made by an aggrieved person by decision of the National Green Tribunal to the Supreme Court? यार ये क्वेश्चन पॉलिटी का भी है, कुछ लोग कहेंगे कि सर इसको एनवायरनमेंट में भी इंक्लूड कर ही देते national green tribunal, but specifically ना इसका प्रोसेस नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल का है, लेकिन ये क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ पॉलिटी की किताबों में ही पढ़ने को मिलेगा, राइट। नब्बे दिन का समय मिलता है, अगर नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने कोई डिसीजन दे दिया तो द पर्सन अगर उससे खुश नहीं है तो वो सुप्रीम कोर्ट में उसकी अपील कर सकता है, बट दैट इज ओनली जब वो तीन महीने के अंदर अंदर कर दे, not exactly three months but ninety days is much more legal term, ठीक है। नब्बे दिन का समय मिलता है उसको, ईजी है। Under which law the state food commission is established, ये है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट। आसानी से बता सकते थे क्योंकि 2019 और 2020 में कोई नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट नहीं आया। जब भी एनएफएसए लिखा हुआ है कहीं पे तो उसके पीछे 2013 लिखा रहता है हमेशा। मतलब ये क्वेश्चन तो मतलब वन ऑफ द ईजीएस्ट वाले क्वेश्चंस में था।
वन ऑफ द ईजीएस्ट वाले क्वेश्चंस में आना चाहिए था। फिर दोबारा से बता रहा हूं याद करके, ये जो नंबरिंग है ये सेट ए की नंबरिंग है। इस समय अगर आप देख रहे हैं, अगर आपके पास सेट ए है तो नंबर 20 क्वेश्चन है, उसका आंसर सीधा है national food security act of 2013। Easy question, सोचना भी नहीं था, नहीं पढ़ा था तब भी कर सकते थे इस क्वेश्चन को, नो डाउट्स अबाउट इट। अच्छा, इसमें देखिए, chief election of commissioner of election commission is paid the salary equal to the salary of the Supreme Court. ठीक है, जो इलेक्शन कमिश्नर की सीईसी की जो सैलरी है वो हमारे सुप्रीम कोर्ट के जज के बराबर है। The term of the chief election commissioner shall be a period of 6 years या 65 साल। ठीक है, an election commissioner may by writing under his hand address to chief election commissioner resign his office. ठीक है, तीन सवाल किए गए हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर से। अच्छा, यहां पर पैटर्न संभालो पहले, पैटर्न नंबर देखो। mppsc के अंदर बहुत स्पेसिफिकली ना कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज के ऊपर फोकस रहता है। जो जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस है, उसके ऊपर बड़े क्वेश्चंस पूछते हैं। अभी अभी हमने देखा कि कैग, कंट्रोलर एंड ऑडिटर से रिलेटेड एक डायरेक्ट क्वेश्चन था। अभी अभी हम देख रहे हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर से रिलेटेड एकदम बिल्कुल क्लियर कट आंसर है। एंड आई एम होपिंग कि आप mppcs के जो सीरियस कैंडिडेट्स हैं उनको ये बात पता भी थी आज से पहले, एंड उन्होंने उसी प्रकार से जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज है उनको प्रिपेयर भी किया होगा। एंड इन केस आपने चीफ इलेक्शन कमिश्नर प्रिपेयर किया है, मोर और less it's an easy option here. तीसरे में बहुत आसानी से आइडेंटिफाई हो सकता था कि इलेक्शन कमिश्नर जो होते हैं अगर वो उनको रेजिग्नेशन देना है तो प्रेसिडेंट को देंगे, क्योंकि प्रेसिडेंट ने उनको अपॉइंट किया है। एक बेसिक फंक्शन हमको पता है रेजिग्नेशन का और अपॉइंटमेंट का, कि आप उसको रिजाइन रेजिग्नेशन नहीं दे सकते, जो आप सिर्फ और सिर्फ उसको रेजिग्नेशन दे सकते हो जिनको आपने अपॉइंट किया या उससे ऊपर। सिर्फ प्रेसिडेंट ऐसे हैं जो कि बेसिकली वाइस प्रेसिडेंट को रेजिग्नेशन देते हैं। बियॉन्ड that जिनको भी प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है उनको रेजिग्नेशन सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट को ही देना होता है, क्योंकि प्रेसिडेंट से ऊपर कोई है नहीं। ठीक है, तो हेंस ये नंबर 3 वाला गलत है और उसके बाद जो दोनों पहले और दूसरे वाली स्टेटमेंट सही है। हमारे जो इलेक्शन कमिश्नर है उनकी सैलरी जज के बराबर होती है, 6 साल का उनका टर्म होता है या फिर बेसिकली 65 साल उनकी रिटायरमेंट का एज है। परफेक्ट, आसान है, कंप्लीशन है, ये डिफिकल्ट है। ठीक है, Which list and entry of the seventh schedule is related to election of the legislator of the state? अच्छा, सवाल ये है कि लिस्ट तो किसी प्रकार से याद हो ही जाए गलती से, ठीक है, अमेजिंग, चलो कर ली भाई लिस्ट किसी तरह से पहचान भी ली मुश्किल से, पर एंट्री भी पहचान लेना वो डेफिनेटली 100% डिफिकल्टी लेवल है, कोई शक की बात नहीं है इसके अंदर। Entry is very difficult to identify. पहले तो मैं तो कहता हूं ये भी आइडेंटिफाई करना मुश्किल होता है कि कौन सी शेड्यूल 7 के बारे में जानते हैं आप। शेड्यूल 7 है, शेड्यूल 7 में 3 लिस्ट है, यूनियन वाली, स्टेट वाली और कंकरेंट वाली, जिसमें वो वो सब्जेक्ट दिए हुए हैं जिनके पास सेंट्रल लॉ और स्टेट गवर्नमेंट्स लॉ बना सकती है, राइट। तो दे आर आस्किंग कि जो लेजिस्लेचर इलेक्शन और to the legislature of the state है, ये जो सब्जेक्ट है, जो टॉपिक है, कौन सी लिस्ट में लिखा हुआ है। अच्छा, लिस्ट में लिखा हुआ है, उसमें स्पेसिफिक नंबर में लिखा हुआ है 1 2 3 4 5, और ये वो नंबर भी पूछ रहे हैं कि अब नंबर भी बताओ। बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन था और मतलब कर ही नहीं सकते। मैं कहता हूं कि टीचर्स को भी नहीं पता होगा, यूजुअली देख के बताना पड़ता है।
चलिए, joint state public service commission may be establish for two और मोर स्टेट्स, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश का बेसिकली जो पब्लिक सर्विस कमीशन है एक ही है, राइट, और तो किसी और स्टेट का है नहीं, लेकिन जरूरत पड़ने पर दो स्टेट्स के लिए एक सिंगल सर्विस कमीशन भी बनाया जा सकता है। एक और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी आ गई, राइट, बड़ा बहुत ही ज्यादा पॉलिटी में कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज पे बड़ा फोकस दिया है एमपीपीसीएससी ने। तो दोनों हैं, दोनों स्टेट्स अग्री कर देती हैं और उसके बाद बेसिकली पार्लियामेंट बाय लॉ एक ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन बना सकता है दो स्टेट्स के लिए। दो इंफॉर्मेशन बेसिक है, ओके, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज पे बड़े क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बट हाँ ये इंफॉर्मेशन बेसिक है। जिसने भी you, state civil service commission और ज्वाइंट सर्विस कमीशन के बारे में पढ़ा है, दे आइडेंटिफाई कि ये सरल आसान क्वेश्चन था। How many state and union territories were established by 1956 state restructuring act? Difficult, very difficult. Objective data बिल्कुल याद होना, और कई बार तो समस्या तो इस समय यही आ रही है कि अभी की अभी कितनी है, है ना, कभी 9 होती है, कभी 7 हो जाती है, कभी 8 हो जाती है, राइट। स्टेट का भी उल्टा ऊपर रहता रहता है। ये बात भूल जाते हैं बच्चे कि जम्मू एंड कश्मीर अब स्टेट नहीं रही है, जम्मू एंड कश्मीर बेसिकली 2 यूनियन टेरिटरी में हो गई है। फिर उसके बाद एक और इंफॉर्मेशन भूल जाते हैं कि दमन एंड दीव के साथ साथ एक और ऐड करके मिक्स हो गई है बड़ी सारी सी। So there is a lot confusion. इस समय अट्ठाईस बाई आठ है, 28 स्टेट है और 8 हमारी यूनियन टेरिटरीज हैं। 14 स्टेट और 6 यूनियन टेरिटरी हुआ करती थी 1956 में जब स्टेट रिस्ट्रक्चरिंग एक्ट आया था। वेरी डिफिकल्ट वन, इसको काफी डिफिकल्टी लेवल पर डालिए। When was the special rights and the privy purse enjoyed by the Indian princely states? माने ये कॉमन नॉलेज है, ठीक है, हमें इसके 1971 में ये अबॉलिश किया गया था, ये कॉमन नॉलेज है। इसके बारे में अगर आपको कुछ, अ, पॉप कल्चर में इंटरेस्ट हो तो ऐसा ये भी बात समझ सकते हैं कि जैसे हमारे जो सैफ अली खान है वो नवाब थे, यानी कि वो प्रिंसली स्टेट से बिलोंग करते थे, तो वो एक साल के लिए नवाब थे, यानी 1970 में वो पैदा हुए थे, लेकिन जैसे ही 1971 में होता है तो वो ये प्रिंसली जो प्रीवी पर्स होते थे ये हटा दिए थे, एंजॉय मतलब रिमूव कर दिया गया था इनको। तो किसी को अगर ये याद था तो वो इस क्वेश्चन को कर सकता था। दो this is a common knowledge, okay, common knowledge है कि 1971 में इसको मॉडरेट या इजी की तरफ ही डाला जाएगा। ये डिफिकल्ट है भाई, ये बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट। अच्छा, ये क्वेश्चन हिस्ट्री का भी है, पॉलिटी का भी है, ठीक है, दोनों किताबों में लिखा होगा। अगर आप इतिहास मॉडर्न इंडिया की, अ, एनसीईआरटी पढ़ोगे उसमें भी ये मेंशन होगा, और अगर आप पॉलिटी की किताब में historical background of the Indian constitution पढ़ोगे तो उसमें भी ये होगा। तो ये ओवरलैपिंग क्वेश्चन है कि भाई 1919 का जो मॉन्टेग चैम्सफोर्ड रिफॉर्म थे, जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 भी कहा जाता है, मॉन्टेग चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स भी कहा जाता है, उसके तहत लास्ट इलेक्शन कब हुए थे? उसके तहत लास्ट इलेक्शन हुए थे 1945 में। याद रखिए कि इसके बाद एक और आ गया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आ गया था, लेकिन उसके बावजूद भी 1945 में जो लास्ट इलेक्शंस हुए थे वो 1919 के एक्ट के अकॉर्डिंगली ही हो रहे थे। डिफिकल्ट है, no doubts about it, difficult है। Who was the first nominated deputy chairman of the constituent assembly? Again हमारा making of the Indian constitution Laxmikant के चैप्टर 2 में दिया हुआ है, ये एच सी मुखर्जी थे। हाँ, आइडेंटिफाई करना मुश्किल था, आइडेंटिफाई करना मुश्किल था कि H C Mukherjee vice deputy chairman थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के।
डेफिनेट मतलब मुश्किल था, डिफिकल्टी लेवल पर डालिए इसको। Which of the following expression is appropriate in regarding the message to call joint sitting of the both houses under Article 108? मतलब कि 108 आर्टिकल में लिखा हुआ है कि प्रेसिडेंट ज्वाइंट सेशन बुला सकते हैं, ठीक है। किस लिए बुलाते हैं? कि उनकी डायरेक्शन होती है, उनका विजडम होता है, उनका कंसेंट होता है या उनकी इंटेंशन होती है। The correct answer is intention. अब मॉडरेट से difficult level, if you think about it, it's a moderate से आसान नहीं था, सरल सरलता से नहीं निकलने वाला क्वेश्चन है। इतना, इतना भी ऐसा भी नहीं है कि इसको पढ़ के कोई कॉन्सेप्चुअली इसको बड़ी सरलता से कर सकता था, तो there was a huge difficulty in that, no doubts about it. Article 24, हाँ ये अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल है एंड लॉजिक से किया जाने वाला। आर्टिकल 24 में जो भारत के फंड मौलिक अधिकार में पार्ट 3 में आता है, employment of child in factories related to hazardous work prohibited है, ठीक है, चाइल्ड लेबर प्रोहिबिटेड है आर्टिकल 24 के तहत। वो कैसे वाली प्रोहिबिशन है? एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट प्रोहिबिशन नहीं है, राइट। कि कोई भी जब भी मौलिक अधिकार पढ़ता है तो ये बात कई बार सरप्राइजिंग होती है कि फंडामेंटल राइट में चाइल्ड लेबर प्रोहिबिटेड नहीं है, बस ये प्रोहिबिटेड है कि हैजार्डस इंडस्ट्रीज में चाइल्ड लेबर नहीं हो सकता है, यानी absolute prohibition of child labour नहीं है। तो पहले तो एब्सोल्यूट प्रोहिबिशन गलत हो गया, रीजनेबल प्रोहिबिशन, रीजनेबल प्रोहिबिशन भी नहीं है, कोई ऐसी कोई रीजनेबल नहीं है बात, मॉरल प्रोहिबिशन भी नहीं है बात, ये पार्शियल मतलब पार्शियल प्रोहिबिशन है, हैजार्डस में नहीं है। बाकी जो नॉर्मल जैसे कि जो डोमेस्टिक काम है, जैसे कि खेतों में कोई काम कर रहा है बच्चा, टेक्निकली, टेक्निकली प्रोहिबिटेड नहीं है वो, ठीक है। वैसे तो कोशिश की जाती है कि ऐसा कभी भी ना हो, बट वेरी फंडामेंटल राइट के कॉन्टेक्स्ट में। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आर्टिकल 368 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड, यानी कि जो कि अमेंडमेंट से रिलेटेड डिस्कस करता है। Article 368 was amended by the 24th constitutional amendment act, was amended by the 101st। देखिए आर्टिकल 368 आप ये समझ लीजिए कि 42 44 के बाद कभी अमेंड हुआ ही नहीं है, बहुत सरलता की बात है। ट्वेंटी फोर्थ ने अमेंड करने की कोशिश की थी, बिल्कुल ईजी वाला क्वेश्चन है। इंडीड ट्वेंटी फोर्थ ने इसको अमेंड किया था, तभी उसके बाद केशवानंद भारती केस बना था, राइट। उसी के बेसिस के ऊपर केशवानंद भारती केस आता है, जिसने फिर बेसिकली पूरी की पूरी पॉलिटी की डायरेक्शन ही चेंज कर दी। चलिए, and one of the very very difficult one, ये भी मैं तो इसको, इसको तो मैं कहता हूं मैं भी काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन लगा मुझे ये। Reservation of seat in the scheduled tribe in municipalities in Madhya Pradesh. भाई जो म्युनिसिपैलिटी है हमारे सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा बनाई गई थी, राइट। सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट क्या करता है, पार्ट नाइन ए जोड़ देता है, जिसमें कंपलसरी है हर स्टेट को म्युनिसिपैलिटीज क्रिएट करना, इलेक्शंस करवाते हैं वहां पे 5 साल के अंदर अंदर। उसमें सीट्स भी रिजर्व्ड होती हैं एससी और एसटी के लिए, राइट। एससी और एसटी के लिए सीट्स रिजर्व हैं, कहने का मतलब है कि जो प्रपोर्शन होती है उस एरिया की, उसी के प्रपोर्शन में सीट्स रिजर्व्ड है। पूछ रहे हैं कि स्पेसिफिकली बोला गया है कि मध्य प्रदेश में, बट that is irrelevant क्योंकि वो हर जगह है। और उसके बाद स्पेसिफिक आर्टिकल पूछ लिया two forty three T one, article तो आर्टिकल प्रोविजन भी पूछ लिया।
बहुत ज़्यादा रट्टा लगाना था, ये बहुत ही ज़्यादा रट्टा लगाना था, तो डिफिकल्ट क्वेश्चन माना जाएगा। ये थी हमारी पॉलिटी के क्वेश्चन। अब पॉलिटी के क्वेश्चन में यार सात आठ क्वेश्चन तो देखो इजी थे, ठीक है, बेसिक क्वेश्चंस हैं, और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी से रिलेटेड जो क्वेश्चन है आई डोंट थिंक सो कि वो आपको अगर जिसने पढ़ा उसको डिफिकल्टी आनी चाहिए थी। बट ये जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इंटेंशन ऑफ प्रेसिडेंट वाला, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, कॉन्सेप्चुअल है बट डिफिकल्ट है। एटीएथ, ये तो क्वेश्चन ही बहुत ही डिफिकल्ट है, ठीक है। और देखा जाए तो, uh, हाउ मेनी स्टेट्स, 54 वाला, 71 वाला, यस डिफिकल्ट। सो इक्वल इक्वल कर रखा है। अगर 16 क्वेश्चन पूछे हैं पॉलिटी में से 8 सरलता है और 8 basically were difficult to do it. History के क्वेश्चंस देख लेते हैं, लेकिन इस हिस्ट्री में याद रखिएगा कि हिस्ट्री में सारी की सारी एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री, और इसके साथ साथ आर्ट एंड कल्चर भी इसी के अंदर इंक्लूडेड है, ठीक है। ओवरलैपिंग चीजें हैं, याद रखिए कि एंशिएंट हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर तो बिल्कुल ही ओवरलैप करती है। इंडीड अगर आपको आर्ट एंड कल्चर की प्रिपरेशन करनी है, the best way to do is that ancient India, 11th class की एंशिएंट इंडिया की जो एनसीईआरटी है उसको करना सबसे बेहतर आर्ट एंड कल्चर की प्रिपरेशन करवाता है। चलिए देखते हैं इसमें क्या कहते हैं। एंड यहाँ है difficulty, this was probably the most difficult section, क्योंकि क्वेश्चन आर्ट एंड कल्चर के होते ही ऐसे हैं, उसमें बहुत ज्यादा ऑब्जेक्टिव नॉलेज और इंफॉर्मेशन की जरूरत पड़ती है, there is no concepts involve usually, ठीक है। The poet of the king Bhoj who accepted Jainism, Dhanpal नाम था, लेकिन किस किस को पता था, सवाल इसी बात पर होता है। It was ancient name of the world famous tourist destination of Sanchi. अब सांची को ककनम कहते हैं, ये बात सांची के ही लोग बता दे तो भी काफी बड़ी बात हो जाती है, डिफिकल्ट है। Victory of Mandu was the key of the victory of south, Amir Khusro ने कहे थे ये शब्द, एंड बहुत लोग नहीं जानते होंगे इस बात को। मेडिवल इंडिया पढ़ के और लेखक के शब्द उन्होंने क्या कहे हैं ये जानना डिफिकल्टी लेवल काफी बढ़ा देता है। Indian nationalism in the middle of nineteen century was in embryonic stage and was a historian with regard to the fact कि इन्होंने बोला ये वाली बात है भाई, डॉक्टर आर सी मजुमदार और doctor S N Sen. Again ये जो स्टेटमेंट है, एक तो मेडिवल हिस्ट्री, मेडिवल हिस्टोरियन ने, एक मॉडर्न हिस्टोरियन के द्वारा बोले गए हैं, एंड ये तीनों स्टेटमेंट, तीनों क्वेश्चन क्या किया इन्होंने, चारों क्वेश्चन एक्चुअली 23, 51, 52, 53 कि there were some statements made by an historian, और स्पेसिफिकली पूछा कि कौन से हिस्टोरियन ने कहा था, एंड ये, ये ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं वो डिफिकल्ट होते हैं। Nevertheless, the correspondent of the newspaper Times published from London in 1857 wrote that nobody in the North India looks at white man's car with friendly view. कौन था ये? डब्ल्यू एच रसल। आसान नहीं था इस बात को जानना, बिल्कुल इम्पॉसिबल।
Who speaks of India's self-reliant social system? The rural system in India is a tiny republic. Charles Metcalfe. अच्छा, मुझे इसमें, मुझे इसमें जो सबसे पॉसिबल था जो करना वो प्रोबेबली 53 है। चार्ल्स मेटकाफ हमारे गवर्नर जनरल भी थे इंडिया के। सो ये जो स्टेटमेंट है काफ़ी पॉपुलर, ज़्यादा, ज़्यादा पॉपुलर स्टेटमेंट है, ठीक है। डब्ल्यू एच रसल की, डॉक्टर आर सी मजुमदार की मालूम हो या ना मालूम हो, अमीर खुसरो की भी पता हो सकती है अगर मेडिवल इंडिया अच्छी तरह से गया हो किसी का, मतलब जो इतिहास जिसका ग्रेजुएट सब्जेक्ट है वही कर सकता था, बट डिफिकल्ट है, no, no doubts about it कि क्वेश्चन थोड़े से ज़्यादा डिफिकल्ट है। Ashoka won the Avanti Mahajanapada and merged in Mauryan Empire during Bindusara. What text does it, what text does it refer to? Samanta Pasadika of the Buddhaghosa. भाई कैसे बताएगा कोई, फुल फ्लेजेड एकदम डिफिकल्ट लेवल पे। According to Chachnama was the capital of the Indus country in the sixth and seventy seventh century, Arod. Very very difficult, no doubts about it. Who is the creator of the Mughal text Masir Alamgiri? Saqi Mustaid Khan. दोनों के दोनों एंशिएंट इंडिया के और ये तीसरे वाला मेडिवल इंडिया का difficult, difficult, very difficult. In what context does Panahi and Upanaha mention in the medieval Indian history? जूतों को कहा जाता है पनाही और उपनाहा। Again not an easy way to do it. Who founded the Adi Brahma Samaj? Brahma Samaj. यही एक मॉडर्न इंडिया हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर सब में इजी वाला लग रहा है। आदि ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय जी ने फाउंड किया था। ईजियर वन एक ही है। और देर आर ह्यूज डिफिकल्टी इतिहास के अगर कॉन्टेक्स्ट में देखें तो देर सारे एंशिएंट, एंशिएंट वाले भी मुश्किल है, मेडिवल वाले भी मुश्किल है, हिस्ट्री वाले भी मुश्किल है। स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स पर आते हैं। स्पोर्ट्स पर बेसिकली सिर्फ तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं mppsc prelims के अंदर, ठीक है। तीन क्वेश्चंस में देर इज, पहले वाला तो बहुत ही सरल है। Who is the first Indian women to win an individual Olympic medal? एकदम easy, Karnam Malleswari, no doubts about it. इसको तो पता होना ही चाहिए था, जिसको नहीं आता उसको बेसिकली प्रिपरेशन को रीअसेस कर लेना चाहिए। वेरी इजी वन, कर्णम मल्लेश्वरी। अच्छा, दूसरा highest award given by the Madhya Pradesh government to sport coach. यहां पे सरल क्वेश्चन है, सिर्फ कंफ्यूजन वाला गलत कर सकता है। वैसे टेक्निकली द्रोणाचार्य अवार्ड हो सकता है, लेकिन द्रोणाचार्य नेशनल गवर्नमेंट देती है, राइट। हमारी जो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट है वो विश्वमित्र अवार्ड देती है। तो यहां पे कंफ्यूजन की वजह से अगर गलत किया है तो ये सिली मिस्टेक मानी जाएगी, though it was a very easy one. अच्छा, ये भी आसान है। Madhya Pradesh archery academy established by the department is situated in the Jabalpur. कौन कौन सी अकेडमी, कौन कौन से इंस्टीट्यूट्स कहां कहां लोकेटेड हैं। जैसे कि एक और क्वेश्चन हमारे यहाँ पर इसमें exam में पूछा गया था कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ, इसी में पूछा गया है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी कहाँ है। अब नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी पिछले एक साल से हर एक हफ्ते में एक बार न्यूज में आता ही आता है, जो कि पुणे में लोकेटेड है, ठीक है, वो पुणे में लोकेटेड है। तो ये हमें इंपॉर्टेंट जो डिपार्टमेंट्स होते हैं, इंपॉर्टेंट, उनकी लोकेशन को थोड़ा जानना जरूरी होता है। स्पोर्ट्स के तीन क्वेश्चन हैं and all of them should have been done, were easy, कोई खास डिफिकल्टी इसके अंदर नहीं होनी चाहिए थी। Now we come to the geography questions. याद रखिए कि इस ज्योग्राफी क्वेश्चंस में हम सारे डिस्कस करेंगे, एग्रीकल्चर के भी डिस्कस करेंगे इसी के अंदर, and then there are some related to the environment overlapped है। जो चीज एनवायरनमेंट में है वो ज्योग्राफी से कैसे एसोसिएटेड नहीं है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। जो चीज एग्रीकल्चर से रिलेटेड है वो ऑटोमेटिकली ज्योग्राफी के ही एक सब टॉपिक के अंदर आती है। So they all are associated. तो इन सारे के सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट वन है। चलिए सबसे पहले आ जाता है इंटरनेशनल ज्योग्राफी का क्वेश्चन है ये, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ हमें मैच करने हैं, स्टेपीज कहां पर मिलते हैं, प्रेरीज कहां पर मिलते हैं, ये टाइप्स ऑफ ग्रासलैंड्स हैं, वेल्ड्स कहां पर मिलते हैं, डाउन्स कहां पर मिलते हैं। मैं क्यों इसको इजी बोल रहा हूं, बेसिक, ये है बेसिक ज्योग्राफी की नॉलेज कि स्टेपीज कहां पे होते हैं। आठवीं नौवीं कक्षा की जो भूगोल की किताब है उसमें ये बातें मेंशन है, this will be considered easy. अब यहां पर इसका आंसर है सी, यानी स्टेपीज हमारे रशिया में मिलते हैं, प्रेरीज हमारे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में मिलते हैं, वेल्ड्स हमारे साउथ अफ्रीका में मिलते हैं और डाउन्स हमारे जो है वो ऑस्ट्रेलिया में मिलते हैं। बहुत ही ज्यादा बेसिक नॉलेज, बहुत ही ज्यादा ट्रूमेंडसली इजी क्वेश्चन। दूसरे में हमें बताना है कि नॉट, ये बात ध्यान रखिएगा कि कौन सा है नॉट करेक्टली मैच, तो यानी कि चार में से तीन करेक्टली मैच थे, ठीक है। अंशी नेशनल पार्क कर्नाटका है, बालफकरम मेघालय में है, हेमीज नेशनल पार्क लद्दाख में है, चंदोली नेशनल पार्क गुजरात में नहीं महाराष्ट्र में है। यहां पे बस अगेन ये कुछ बच्चों को इसमें प्रॉब्लम आती है, it's not as easy as it sounds, there is a huge difficulty, क्योंकि बट जो भी स्टेट, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहा है वो जानता है कि ये बेसिक स्ट्रक्चर है क्वेश्चंस का। हमारे नेशनल पार्क्स की जो लोकेशन है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की जो लोकेशन है, हर प्रकार के कॉम्पिटिटिव exam का एक बेसिक स्टेपल है ये। इनकेस अगर आप इसको नहीं कर पा रहे हैं तो आराम से दो तीन दिन लेके इसको प्रिपेयर कीजिए। आने वाले किसी भी जब भी prelims टाइप के exam एमसीक्यू दोगे ये क्वेश्चन आते जाते रहेंगे, तो एक बार बैठ के प्रिपेयर कर ही लीजिए। Which is known as the store house of Indian minerals, मतलब छठी सातवीं क्लास की ज्योग्राफी का भूगोल का क्वेश्चन, छोटा नगर प्लेट्यू, ट्रीमेंडसली इजी, ठीक है। Task force of blue economy for sustainable development is a collaboration between India and which country? ये Current Affairs से एसोसिएटेड क्वेश्चन है, ठीक है, एनवायरनमेंट से एसोसिएटेड क्वेश्चन है, अलग अलग लेवल पे कई जगहों पर ओवरलैप कर रहा है। इसका आंसर नहीं पता था तो नॉर्वे के साथ हम एक टास्क फोर्स बनाई है ब्लू इकोनॉमी के लिए specifically. Phangnupi National Park in Mizoram is known as which of the following? Blue Mountain Park, ठीक है। अगेन स्लाइटली डिफिकल्ट, पहले तो नेशनल पार्क पता होना चाहिए, फिर नेशनल पार्क के जो निक नेम है वो भी पता होने चाहिए।
आसा, ये वाला आसान नहीं था। अच्छा, उसके बाद आ जाते हैं which one of the following pair is not correctly matched. भाई किलिमंजारो तो अफ्रीका में ही है, माउंट मैकिनली नॉर्थ अमेरिका में है, अकॉनकागुआ साउथ अमेरिका में है, एल्ब्रस जो है वो एशिया में नहीं है। ये सिंपल सी सरल सी बात है। But this might get confusing क्योंकि एल्ब्रस अगर आप पढ़ोगे तो वो यूरोप में है, बट कई जगहों पर वो ओवरलैप करता है एशिया के साथ भी। सो, अगर किसी को इस आंसर से समस्या है तो वो काफी वैलिड है, ठीक है, ये बात काफी वैलिड है क्योंकि किलिमंजारो, माउंट मैकिनली, अकॉनकागुआ ये क्लियर कट इनके कॉन्टिनेंट जो है वो बहुत क्लियर है, ठीक है। लेकिन एल्ब्रस माउंटेन्स जो है अगर आप इसे पढ़ेंगे तो वो एशिया स्लैश यूरोप में है, मतलब कि there are, there is some part of Elbrus mountains जो कि एशिया के अंदर भी है, रशिया में है बेसिकली, लेकिन Russia is part of Asia, so उसमें so they have given a very very confusing option in that. Definitely इसके अगेंस्ट प्रोबेबली कुछ बच्चे कंप्लेन भी करेंगे, बट हाँ अगर देखा जाए तो द, अब अगेन जब एम्बिग्यूटी होती है तो हमें मोस्ट अप्रोप्रिएट चुनना होता है। बाकी की क्लैरिटी है उन तीनों में कि वो तीनों सही हैं, एक ही है एल्ब्रस जिसके अंदर एशिया और यूरोप लिखना थोड़ा ज्यादा बेहतर रहता, then hence it is done, ठीक है। चलिए फिर ये दोबारा से इंटरनेशनल ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, economic activity of agriculture region किस किस कंट्री से मैच्ड है। देखिए दोनों के दोनों क्वेश्चन सिमिलरिटी की हैं, पहले सारे के सारे ग्रासलैंड्स को मैच करना था देशों के साथ और अब उनकी एग्रीकल्चरल रीजन्स को बेसिकली मैच करना है। आंसर है सी, यानी कि बेसिकली क्या कहते हैं कमर्शियल जो डेयरी फार्मिंग है वो बेसिकली मलेशिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। उसके बाद कमर्शियल जो ग्रेन फार्मिंग है वो बेसिकली डेनमार्क में सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। कमर्शियल प्लांटेशन फार्मिंग जो है वो बेसिकली फ्रांस के अंदर बहुत पॉपुलर है और कमर्शियल फ्रूट प्रोडक्शन जो है वो अर्जेंटीना में है। I can say that this is basic but then it was not as easy to do as it might sound. हमारे स्टेट, हमारे राज्यों में, हमारे देश के राज्यों में कौन-कौन सी जो, कौन-कौन से द-, ऐसे, अ, राज्य हैं जहां पर विंड पावर की सबसे ज्यादा संभावना है बनाने की, developmental of wind power Tamil Nadu और गुजरात के अंदर सबसे ज्यादा है, ठीक है। मॉडरेट लेवल की डिफिकल्टी, इजी नहीं मानेंगे इसको, ये सवाल थे। तो ये आपने, मैंने बेसिकली जो मेन प्राइमरली जो आपके साथ क्या कहते हैं, अ, टॉपिक्स हैं उनको मैंने आपके साथ ये डिस्कस किया है हमारे यूपीएससी और सॉरी mppsc prelims of 2021। आप आइडेंटिफाई कर ही चुके हैं कि 50% जो तो, तो था वो बेसिकली मध्य प्रदेश से एसोसिएटेड था और अगर उसमें 15, अ, पॉलिटी को ऐड कर लो तो ऑलमोस्ट 50 के करीब जो क्वेश्चंस थे, 45 से 50 क्वेश्चंस ऑलमोस्ट कवर हो ही चुके थे। History and art and culture non negotiably काफी ज्यादा इन्होंने इस बार थोड़ा सा डिफिकल्ट दे दिया, ठीक है। इसी बेसिस पर दो, अभी ये बहुत ही, अ, प्रिलिमिनरी एनालिसिस है, prelims का प्रिलिमिनरी एनालिसिस है, तो एग्जैक्ट इसको ऊपर नीचे इसके अंदर होता रहेगा, परंतु इस समय आपके सामने जो स्क्रीन पर है वो प्रोबेबली बेसिक इस प्रकार की कट ऑफ्स होंगी, ठीक है। अगर जनरल कैटेगरी वाले जो बच्चे हैं 135 से 142 के करीब अगर कुछ भी स्कोर कर रहे हो तो अपनी प्रिपरेशन इमीडिएटली करना स्टार्ट कर दीजिए। एंड सो ऑन ओबीसी वाले एसटी के कैंडिडेट्स 114 से ऊपर का अगर आपका स्कोर है तो आपको इस समय मेंस की प्रिपरेशन इमीडिएटली स्टार्ट कर देना चाहिए। एंड आप इस समय अपनी अपनी कैटेगरी के हिसाब से जनरल के 135 से 42, ओबीसी के 132 से 136, ईडब्ल्यूएस के 130 से 136, एससी के 122 से 124 और एसटी के 114 से 120, किसी का भी जो लोएस्ट लेवल का भी अगर स्कोर बन रहा है तो बेसिकली आपको इमीडिएटली अपनी प्रिपरेशन मेंस के लिए स्टार्ट कर देने चाहिए। यानी कि कहने का मतलब है कि अगर GS Paper 1 में 60 से 70 के बीच में आपने क्वेश्चंस किए हैं, <clears throat> अच्छी तरीके से अटेम्प्ट किए हैं, so you have a very very good shot at giving mains for the MPPSC this year. अब सवाल यह है कि अगर आपको अपनी की अभी आपने नहीं लगाई है तो आप इसके, वैसे तो मैं आपको इसको टेलीग्राम ग्रुप पे पूरी की पूरी की और क्वेश्चन पेपर्स शेयर कर दूंगा, लेकिन अगर आप अभी भी चाहते हैं बैठ के तो आप इस समय आप इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया हुआ है और उसके बाद set A, set B, set C और सेट डी के अकॉर्डिंग हमारी MPPCSC की आंसर की, ठीक है। ये 1 से 10 तक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आप चाहिए तो। ये 11 से 20 तक है, 21 से 30 तक, 31 से 40 तक, 41 से 50 तक, 51 से 60 तक। याद रखिए ये सेक्शन ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है। सेट 61 से 70 तक A B C D, A B C D, set A B C D and finally set A, set B, set D. दो मैं आपको एक आंसर की का जो पीडीएफ है वो मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर ये T dot me dot, uh, slash Amit Kilor के ऊपर अभी शेयर कर रहा हूँ। साथ ही साथ इस पीडीएफ को भी शेयर कर रहा हूँ, तो आप अगर अपने आंसर्स उसमें लगाना चाहते हैं तो उसके अंदर आप डेफिनेटली उसके अंदर कलेक्ट कर दीजिए। For anything else you can also hit me anywhere on my social media. Mains की तैयारी करने के लिए studyiq के साथ बने रहिए। studyiq आपको MPPCS mains के साथ और prelims के साथ एब्सोल्युटली कंप्लीट एनालिसिस के साथ आपकी पूरी प्रिपरेशन कराता है। Do check the StudyIQ website for the courses related to the MPPCSC mains. For anything else hit me on my social media anywhere. Have a nice day.